Hello दोस्तों नमस्कार। जैसा कि आप सबको पता है कि बीटीएससी जूनियर इंजीनियर का रिजल्ट 20 नवंबर के बाद कभी भी जारी हो जाएगा, क्योंकि मैंने पिछले कई वीडियो में बता चुका हूं कि बीटीएससी जूनियर इंजीनियर का रिजल्ट 20 नवंबर के बाद कभी भी जारी हो जाएगा, क्योंकि आयोग रात दिन काम कर रहा है, तन मन धन से मेरिट लिस्ट बनाने में काम कर रहा है जेई का। लेकिन आपको बता दूं कि इस बार जो मेरिट लिस्ट बन रहा था आयोग के द्वारा, वो बन रहा था पहले मेरिट देन डिपार्टमेंट, क्योंकि 3 अप्रैल 2022 को मेरिट लिस्ट के साथ साथ डिपार्टमेंट भी अलॉट कर दिया गया था। इसके कारण से 40% वाले छात्र को यानी गवर्नमेंट वाले छात्र को खास करके यहाँ पर काफ़ी बड़ा नुकसान भुगतना पड़ा था, क्योंकि डिपार्टमेंट साथ में अलॉट कर दिया गया था। इस कारण से 40% का कटअप काफ़ी हाई चला गया था। लेकिन उसी के बीच जो इस बार मेरिट लिस्ट बन रहा था तो इसमें डिपार्टमेंट जो है, आयोग जो है बीटीएससी आयोग, वो पहले मेरिट तैयार कर रहा था, बाद में डिपार्टमेंट अलॉट कर रहा था। लेकिन, लेकिन यहाँ पर कुछ छात्रों ने कुछ छात्रों ने आयोग को गुमराह किया, क्योंकि उनको आरसीडी और बीसीडी लेना था। इसके कारण से आयोग ने फिर से अपना पलड़ा बदल रहा है और इसको लेकर उसी हिसाब से रिजल्ट दे रहा, देने की सोच रहा है, जैसा कि 3 अप्रैल 2022 को दिया गया था, मेरिट और डिपार्टमेंट सेम साथ ही। लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट छात्रों को काफ़ी नुकसान फिर से भुगतना पड़ेगा। इसलिए जब यहाँ पर पहले मेरिट देन डिपार्टमेंट अलॉट कर रहा था आयोग, जब कर दिया है मतलब कर रहा था, तो यहाँ पर पता चला कि बीसी और ईबीसी का कटअप काफ़ी कम चला गया, जो कि उम्मीद से भी कम है। जो आप सोचेंगे तो आपका होश उड़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि फिर से वो मेरिट और डिपार्टमेंट किसी के कहने पर बहकावे में आकर मेरिट डिपार्टमेंट साथ में देने का बात सोच लिया, ठीक है। इसी को लेकर महा आंदोलन एक रखा गया है, कल के डेट में 17/11/2022 9 बजे सुबह आना है और ये आपके लिए अंतिम रात होगा और ये आपका अंतिम मौका होगा। इस अगर आप कल नहीं आते हैं तो आप समझिए कि आप 70% भी लेके आप जॉब किसी भी डिपार्टमेंट में कभी भी नहीं लीजिएगा। और ये आपके अंतिम मौका मैं बता रहा हूँ कि कल यानी 17/11/2022 9 बजे पटना जरूर पहुंचिए, क्योंकि आपको पहले मेरिट कराना है, उसके बाद फिर से डिपार्टमेंट कराना है, क्योंकि पैसे के बल पर यहाँ पर मेरिट और डिपार्टमेंट साथ कराए जाने की यहाँ पर सूचना मिली है, ठीक है। तो आयोग फिर से उसी पलड़ा पर जा रहा है, लेकिन हम लोग को आंदोलन करके फिर से पहले मेरिट उसके बाद डिपार्टमेंट अलॉट कराना है, जिससे कि 40% वाले छात्रों को काफ़ी फायदा मिल, मिल सके, ठीक है। और यहाँ पर सबके लिए, यहाँ पर जिसका मार्क्स 65% भी है, मैं वादा के साथ कर रहा हूँ, उनका भी सिलेक्शन होने जा रहा है इस बार। लेकिन पहले मेरिट फिर डिपार्टमेंट आएगा तब, अन्यथा आप पछताते रह जाइए। अगर जिन कैंडिडेट का पिछले बार काउंसलिंग मतलब फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम भी आया था 1-2 पॉइंट से भी, वो कैंडिडेट भी कल इस आंदोलन में आए, अन्यथा आप पछताते रह जाएंगे। कटअप आपका बढ़ भी सकता है अगर आप ऐसा नहीं हुआ तो, ठीक है। ऐसा कराने के लिए पहले मेरिट देन डिपार्टमेंट कराने के लिए आपको कल के डेट में आना होगा और ये सब लोग साथ मिलकर आएंगे, अन्यथा आप ज़िंदगी का पछतावा पछताते रह जाएंगे, फिर बाद में हमें नहीं कीजिएगा, ठीक है। क्योंकि रिजल्ट जो है काफ़ी प्रोसेस में है और आपका रिजल्ट जल्द ही देने की तैयारी में है, तो रिजल्ट जल्द चाहता है सब लोग, इसके लिए यहाँ पर ये चीज़ करना होगा। आगे आप सुन लीजिए, ठीक है।
हेलो, नमस्कार सभी भाइयों को। सबसे पहले हम ये कहना चाहेंगे कि हम लोग का जो भी तैयारी थी और जो हो रहा था वो सारा तैयारी लगभग हम लोग का सब कुछ सही चल रहा था। दूसरी बात है कि पहले मेरिट और डिपार्टमेंट का भी हम लोग लेके चल रहे थे, उस अनुसार से हम लोगों मेरिट लिस्ट भी तैयार करवाएं और वो जो मेरिट लिस्ट तैयार किया गया उसको सुन करके आप लोग अचरज में पड़ जाइएगा कि जब मेरिट पहले बनाया गया तो बीसी का कटअप इतना नीचे चल गया कि देख करके बड़े बड़े जो हमारे साथ काम करने वाले लोग हैं वो मतलब उनका आँख खुला का खुला रह गया। उस अनुसार से मेरिट लिस्ट बनाने पे बीसी का पैंसठ परसेंट से भी नीचे कटअप चल जा रहा है फर्जी उर्जी हटाने के बाद। और ये सब चीज़ देख करके हम लोग बहुत खुश हो गए थे कि अब सब बिहार के सब बच्चा का चयन हो जाएगा। साथ में <clears throat> जो माननीय हम लोग के हैं उनका भी चयन हो रहा था, अनुभव राज जी। और उसके बाद वो भी खुश थे कि चलिए अब इस नियमावली से हो रहा है तो अब देख लिया जाए सब लोगों को क्या है नहीं है। और सब कुछ बढ़िया चल रहा था, लेकिन रातें रात कुछ अब संविदा वाला उनको बोले या क्या बोले, वो लोग क्या कहाँ से क्या कर देते हैं, क्या खरीद लेते हैं, कितना पैसा कहाँ पटक देते हैं, ये नियम को फिर से बदल कर रख दिया गया। और पुराने न, जिस पैनल पर रिजल्ट आया था उसी रिजल्ट पे फिर से अब रिजल्ट लाने का तैयारी कर दिया गया। और वो जो पैंसठ परसेंट कटअप हम लोग कैसे कैसे करके करवाए थे वो सब नस्ता भी हो गया। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप देखिए, जब मेरिट पहले हम लोग बनवाए तो फिर से इतना कटअप नीचे चला गया है, जबकि किसी को भरोसा नहीं होगा। पैंसठ परसेंट से बीसी का नीचे कटअप चला गया था और फिर से ये विभाग आवंटन का बात अब चालू कर दिया है। ये हम लोग के लिए बहुत ही खतरनाक है। और अभी हम लोग का काम है, देखिए रिजल्ट कभी भी आ सकता है, रिजल्ट परसों कल के बाद कभी भी आ सकता है, सत्रह के बाद कभी भी रिजल्ट आयोग दे देगी। इसीलिए हम लोग सोचे हैं कि कल ही सत्रह तारीख को ही हम लोग एक भव्य आंदोलन करें कि जब मेरिट के साथ इतना कट ऑफ फोर्टी परसेंट का कम जा रहा है, हम लोग ये सब चीज़ को देख भी लिए हैं, तो फिर आप पैसा के बल पे कि क्या चीज़ के बल पे, अरे भाई आयोग है वो, चयन आयोग है वो, उसका काम है चयन करना, वो आवंटन आयोग नहीं है कि वो आवंटित करते रहेगा हर चीज़ को। सबसे पहला हम लोग का बात है कि वो चयन आयोग है, आवंटन आयोग नहीं है। वो आवंटन नहीं करेगा। आवंटन करना है तो पहले मेरिट लिस्ट देगा, उसके बाद एक सप्ताह तीन दिन चार दिन समय ले, उसके बाद वो आवंटित करके ज्वाइन करवाए। तो इस चीज़ को लेकर के हम लोग फिर अब मार्केट में उतरेंगे सत्रह तारीख को, यानी कि कल। और आप लोग देखिए <clears throat> यहाँ से हम लोग इतना मेहनत कर चुके हैं, अगर पीछे आप लोग कुछ लोग साथ नहीं दिए हैं, अगर अभी साथ नहीं दीजिएगा, चाहे चयनित हो चाहे अचयनित हो, तो सब कोई फंस जाइएगा मामला में।
सब कोई का ज़िंदगी बर्बाद होने जा रहा है, क्योंकि जिस तरह से हम लोग मेरिट लिस्ट तैयार करवा रहे थे इतना दिन से, उस तरह से कट ऑफ काफ़ी कम चला गया, इतना कम चला गया कि कोई विश्वास नहीं कर पाएगा, और उस अनुसार से सबका हो रहा है। सोच लीजिए, जब अनुभव राज सर का हो रहा है तो सबका हो रहा है, इतना तक चल गया था कट ऑफ। उसके बाद फिर ये विभाग का जो बात चलने लगा है, ये बहुत ही सोचिए तो निंदनीय घटना है हमारे साथ हो रहा है। और इस सब चीज़ पे अगर आप लोग ध्यान नहीं देते हैं तो बहुत दिक्कत होने वाला है। इस तरह सब काम छोड़ के, सब कुछ, सब कुछ छोड़ कर करके आप लोग कल आ जाइए 9 बजे पटना में और क्लियर कर लेंगे हम लोग कि भाई आयोग ये चयन आयोग है कि आवंटन आयोग है, और हमको चयन चाहिए, पहले हम चयन लेंगे उसके बाद आवंटन करते रहेंगे, और सब बच्चा का होगा, सब सरकारी बच्चा नौकरी करेगा। कैसे किसी का गांड में इतना दम हो गया कि रोक देगा कोई किसी को? आई लोग संविदा वाला लोग चाहता है कि खाली हम आरसीडी ले लें, खाली पैसा कमाए वाला डिपार्टमेंट ले लें, यानी उन लोग का शुरुए से मंशा है कि हम फर्जी करें इस बहाली में। बैठ गया था 50 दिन के आंदोलन पे फर्जी को लेकर के, कोई फर्जी नहीं है, बोलता था कि कहीं फर्जी हमको नहीं दिखता है। आज देखिए जब जांच हुआ तो साला 3000 फर्जी निकल गया। वो लोग हर स्तर पे गलत साबित हो रहा है। फिर वो लोग विभाग के लिए अब सोच रहा है कि फर्जी तो निकलवाइए दिया ये लोग, तो और बढ़िया बढ़िया विभाग जो बच-, आदमी जो संविदा वाला को नहीं मिला था वो बढ़िया, अ, लेने के लिए तैयार हो गए हैं कि हमको कैसे भी चाहिए। तो क्या ये लोग का आप मंशा पूरा होने दीजिएगा? रिजल्ट कभी भी आ सकता है भाई लोग, ये लोग जान लीजिए, कल के बाद कभी रिजल्ट आ सकता है। इसलिए कल हम लोग आयोग पे प्रेशर बना देंगे। कल जब तक हम लोग को ये नहीं करेगा कि पहले हम मेरिट दे रहे हैं तब डिपार्टमेंट दे रहे हैं, तब तक नहीं मानेंगे। मेरे बात का भरोसा कीजिए आप लोग, चयन पहले जैसा सबका हो रहा है। हम लोग अपने आँख से देखे हुए हैं, हम सूत्र आपको नहीं बता सकते हैं, सबका चयन हो रहा है पहले मेरिट देगा तो। इसीलिए सब भाई लोग जितने भी एलआरसी हैं, पीआरडी हैं, जो भी हैं, आप लोग देखिए छोटा सा चीज़ के लिए बड़ा चीज़ मत खोइए। देखो कहानी सुने होंगे, एगो मछुआरा रहता है, वो जाता है मछली पकड़ने के लिए। मछली पकड़ने के लिए जाता है तो उसके हाथ में एगो मछली पकड़ाता है। अब मछली पकड़ाता है तो थोड़ा सा आगे बढ़ता है तो पैर के नीचे एक और छोटका मछली आ जाता है, हाथ में बड़का मछली रहता है। वो सोचता है कि छो-, छोटको मछली पकड़ ले या बड़को मछली पकड़ ले। जैसे ही वो पैर के नीचे का मछली पकड़ने का कोशिश करता है तो हाथ में का जो बड़ा मछली होता है वो छूट जाता है, पानी में भाग जाता है, और पैरों का मछली भाग जाता है। तो वही घटना हम लोग के साथ होने वाला है। छोटा सा चीज़ के लिए हम लोग बड़ा चीज़ खोने को तैयार हो चुके हैं, ना ये मिलेगा ना ये रहेगा। इसीलिए आप लोग कुछ हो जाए, कल हम लोग का समझिए तो लास्ट दिन है आंदोलन का। अगर कल हम लोग नहीं आते हैं, अपना स्वार्थ में रह जाते हैं, घरे सुतल रह जाते हैं, तो ज़िंदगी में कभी आप लोग जॉब होने का उम्मीद मत देखिएगा, चाहे जूनियर हो चाहे सीनियर हो, कोई भी हो।
कड़वा सच है ये कि कल अगर हम लोग नहीं लगे तो जीवन में कभी भी हम लोग नहीं सोच सकते हैं कि हम लोग का जॉब होने वाला है, क्योंकि ये संविदा वाले लोग इतने स्वार्थ में पागल हो चुके हैं कि आरसीडी लेने के लिए और ये घूस खाने के लिए और ये पूरे बिहार को बर्बाद करने के लिए घर से पैसा पैसा फेंक रहे हैं, चाहे वो आयोग हो चाहे कहीं हो। तो वो पैसा से ज़्यादा पावर मैन पावर होता है, ये साबित करना है कल। और कल एनी हाउ हम लोग को पहले मेरिट पे मोहर लगवा लेना है, अगर नहीं लगवा पाए तो हम लोग का जीवन बर्बाद हो जाएगा। धन्यवाद। हेलो, नमस्कार सर।